सो हेलो एवरीवन तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को Top 25 GS के क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, जो कि सभी Airforce और navy एस्पिरेंट्स के लिए बहुत यूज़फुल रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं श्योर आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे जब भी मैं पोस्ट करूँ उसका। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हल्दिया रिफाइनरी कहाँ अवस्थित है? यानी कि हल्दिया रिफाइनरी कहाँ पर पड़ती है? पश्चिम बंगाल, बिहार, आंध्र प्रदेश या फिर उड़ीसा? तो सही आंसर इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन पश्चिम बंगाल यानी कि वेस्ट बंगाल, जो हल्दिया रिफाइनरी है वो वेस्ट बंगाल में पड़ती है। अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर की भारतीय, देखिए क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है तो मेक श्योर हर क्वेश्चन को ढंग से देखिए, क्योंकि एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है इसका, जो भी मैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन यहाँ पर करवा रहा हूँ वो, ठीक है। तो मेक श्योर ढंग से अपना पहले खुद से इसको ट्राई कीजिए और फिर देखिए आंसर क्या आपका सही हो रहा है या फिर नहीं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ सत्तर या फिर उन्नीस सौ चौहत्तर? सही आंसर सेकंड ऑप्शन 1969 यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर। अगला क्वेश्चन है 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन है थर्ड नंबर, खाड़ी प्रवाह एक सागर धारा है जो आरंभ होती है, कहाँ पर आरंभ होती है पूछा है, फ्लोरिडा के समुद्र तट पर, बंगाल की खाड़ी से, खाड़ी देशों की तटवर्ती से या फिर फिलीपींस से फिलीपींस से। तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन बंगाल की खाड़ी से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पुस्तक imagining India ideas for the new century century के लेखक हैं? अरविंद अडिगा, एम जे अकबर, नंदन नीलकेनी या फिर शशि थरूर। तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का यानी कि ideas for the new century के लेखक हैं नंदन नीलकेनी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत ने बीजिंग ओलंपिक में किन खेलों में तीन पदक जीते? यानी तब के लिए ये एक करंट अफेयर का क्वेश्चन था, लेकिन अब ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी इसका आंसर बता देता हूँ। पहला ऑप्शन सही आंसर है बीजिंग ओलंपिक में इंडिया ने शूटिंग, बॉक्सिंग और कुश्ती में पदक जीते थे। अगला क्वेश्चन है सिक्स्थ नंबर की इनमें से कौन सा नेता कभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बना? ऑप्शन है आपके दादा भाई नौरोजी, जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक कभी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने। अगला क्वेश्चन है सेवेंथ नंबर की इनमें से कौन सा पेड़ वाहनों से निकलने वाले प्रदूषण को अवशोषित करने के लिए सड़क के किनारे पर उगाए जाते हैं? तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि जो हाईवेज़ होते हैं, आपने देखा होगा जो पेड़ लगे होते हैं, तो पहली बात तो यहीं से क्वेश्चन से पता चलेगा कि वो किस लिए लगाए जाते हैं, कि प्रदूषण को अवशोषित करने के लिए। ये तो एक पहला कारण होगा। और दूसरा कारण ये भी होता है कि ग्लेयर ना पड़े लाइट का, यानी कि जो लाइट जलती है उससे दूसरे लेन में जा रहे जो भी वाहन है उन पर ग्लेयर ना पड़े, ठीक है।
और इसका जो सही आंसर है यानी कि किसके पेड़ लगाए जाते हैं मोस्टली, और तो आंसर है थर्ड ऑप्शन बोगन बेलिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एट्थ नंबर, इनमें से कौन सा देश फ्रोज़न मीथेन हाइड्रेट से सफलतापूर्वक प्राकृतिक गैस निकालने वाला पहला देश बना? ऑप्शन है आपके चीन, यूएसए, कनाडा या फिर जापान। सही आंसर है इसका फोर्थ ऑप्शन जापान, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन सबसे पुराना है? I A I F F, W H O, I L O या फिर ए एफ ओ। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का third option I L O. I L O बोले तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन सबसे पुराना है, वो बना 1919 में। सबका आप देख लीजिए, पहले पहले तो देख लीजिए I am F का, ठीक है, I am है, ये एम होगा यहाँ पर, I am F होगा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, और इसकी स्थापना हुई 1944 में। और फिर W H O, W H O की स्थापना हुई 1948 में। I L O का यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का ने बताया 1919, और आखिरी है ए एफ ओ जिसका कि फाउंड हुआ 1945 में, ठीक है। तो ये इनका सभी का जो फाउंडिंग ईयर है वो है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि टेंथ नंबर है, हेलेबिड और बेलूर के मंदिरों का निर्माण किसके द्वारा किया गया? चोल के द्वारा, होयसाल के द्वारा, राष्ट्रकूट के द्वारा या फिर पल्लवों के द्वारा? तो सही आंसर है सेकंड ऑप्शन होयसाल, यानी कि जो हेलेबिड और बेलूर के मंदिर है उनका निर्माण होयसाल के द्वारा करवाया गया, जो होयसाल डायनेस्टी थी उसके द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एक जनवरी को किस रूप में मनाया जाता है? विश्व परिवार दिवस, विश्व रेड क्रॉस दिवस, विश्व दूरसंचार दिवस या फिर राष्ट्रमंडल खेल। तो एक जनवरी को इंटरनेशनल फैमिली डे मनाते हैं, जिसको बोलते हैं हिंदी में विश्व परिवार दिवस। तो फर्स्ट ऑप्शन से आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि अमृता प्रीतम की कृति राशीदी टिकट एक है, क्या है? कहानियों की एक पुस्तक है, एक उपन्यास है, एक जीवनी है, फिर एक आत्मकथा है। तो ये एक उपन्यास है, सेकंड ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के पूर्वी तट पर कौन सा बंदरगाह, यानी कि which of the following ports is in east coast of India. तो इसका सही आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन तूतीकोरन। तूतीकोरन जो है वो ईस्ट में पड़ता है, कोरोमंडल जो कोस्ट है इंडिया में वहाँ पर पड़ता है, और जो सभी बाकी हैं वो वेस्ट में पड़ता है। कोचीन आपका केरला में पड़ता है, कांडला गुजरात में पड़ता है और मुंबई मुंबई में। अगला क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित किया जाता है? भारत सरकार एवं एक एवं एक या ज़्यादा राज्य के मध्य एक विवाद, संसद के किसी भी सदन या राज्यों के विधानसभा के चुनाव से संबंधित एक विवाद, भारत सरकार एवं संघ शासित क्षेत्र के मध्य एक विवाद, दो या अधिक राज्यों के मध्य एक विवाद। तो कोडों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनें तो वन टू टू थ्री या वन फोर या फिर थ्री फोर। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन वन फोर, यानी कि जो एक और चार हैं वो ही सम्मिलित किए जाते हैं। मैं फिर से एक और चार को रिपीट कर देता हूँ ताकि आप लोगों को याद बना रहे कि भारत सरकार एवं एक एक या ज़्यादा राज्यों के मध्य एक विवाद, और चौथा है कि दो या अधिक राज्यों के मध्य एक विवाद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्टींथ नंबर ये क्वेश्चन है कि फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है कि कृष्ण के जीवनी पर आधारित प्रेम कविता के रचनाकार कौन है? प्रेम वाटिका, जो प्रेम वाटिका कविता है उसके रचनाकार कौन है आप लोग पूछा है। ऑप्शन है आप लोग के बिहारी, सूरदास, रसखान या फिर कबीर। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन रसखान, जो कृष्ण जो कृष्ण भगवान है उनके जीवन पर आधारित जो प्रेम वाटिका कविता है वो उसके रचनाकार हैं रसखान। अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ नंबर के इनमें से किस राज्य का समुद्री तट दक्षिणी अमेरिका के विश्वकाल विश विशालकाय ओलिव कछुओं के निवास स्थल के लिए प्रसिद्ध किया गया है? गोवा, गुजरात, उड़ीसा या फिर तमिलनाडु। तो सही आंसर है थर्ड ऑप्शन उड़ीसा। ठीक है, उड़ीसा टर्टल्स के लिए बहुत ही फेमस है। अगला क्वेश्चन है, जब झील का पानी जमने लगता है तो वो सबसे पहले कहाँ से जमना शुरू होता है? नीचे से, बीच से, ऊपर से, फिर इनमें से कोई नहीं। कई बार बता चुका हूँ कि यह हमेशा नीचे नीचे से जमना, सॉरी ऊपर से जमना चालू होता है। और ऐसा क्यों होता है? Due to anomalous expansion of water at four degree Celsius. चार डिग्री सेल्सियस पर anomalous of expansion of water होता है और इसी वजह से ऊपर से जमना चालू होता है और यही कारण होता है कि जो मछलियाँ होती हैं वो तभी जीवित रहती हैं। अगला क्वेश्चन है कि पौधों द्वारा इनमें से किस प्रकाश का अवशोषण किया जाता है? बैंगनी और नारंगी, नीला और लाल, इंडिगो और पीला, और पीला और बैंगनी। सही आंसर है नीला और लाल। नीला और लाल पौधों के द्वारा सब प्रकाश जो है अवशोषित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार किस देश द्वारा शुरू किया गया? यूएसए द्वारा, यूके द्वारा, रूस द्वारा या फिर स्वीडन द्वारा। तो ये शुरू किया गया स्वीडन द्वारा उन्नीस अठारह सौ पंचानवे में इसकी शुरुआत हुई और ये मिलना पहली बार मिलना चालू हुए 1901 में। और किसने चालू किया? अल्फ्रेड नोबेल, जो कि एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने डायनामाइट की खोज की। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर के रंगों के निम्नलिखित समूहों में से किस समूह के रंग सामान्यतः प्रकाश के मिक रंगों के रूप में जाने जाते हैं? काला, सफ़ेद, लाल, सफ़ेद, पीला, नीला, लाल, हरा, नीला या फिर लाल, हरा, काला। सही आंसर थर्ड ऑप्शन लाल, हरा, नीला। अगला क्वेश्चन है कि रेड डाटा बुक, जिसे लाल सूची में भी कहा जाता है, जिसे लाल सूची में भी कहा जाता है, सू क्या है ये, क्या चीज़ है रेड डाटा बुक? सूखाग्रस्त क्षेत्रों से संबंधित दस्तावेज, अत्यधिक प्रदूषित क्षेत्रों का दस्तावेज, जानवरों, पौधों आदि के दुर्लभ लुप्त लुप्त प्राय प्रजातियों का ब्यौरा या फिर भूकंपीय क्षेत्रों से संबंधित दस्तावेज। तो सही आंसर जानवरों, पौधों आदि का दुर्लभ लुप्त प्राय प्रजातियों का ब्यौरा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर की वेब सर्च इंजन क्या है? यह विशिष्ट रूप से इस गीत और फिल्म डाउनलोड करने का इंजन है। यह इंटरनेट से सूचना लेने के लिए डिज़ाइन किया गया है। यह इंटरनेट के द्वारा पासवर्ड, अकाउंट आईडी और गोपनीय सूचना निकालने के लिए तैयार किया गया है, या फिर ए और सी दोनों सही है। सही आंसर इसका सेकंड ऑप्शन, यह इंटरनेट से सूचना लेने के लिए डिज़ाइन किया गया है। जो भी वेब सर्च इंजन, आप बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। Web search engine, search simple नाम से समझ में आ रहा है कि सर्च के सर्च करना है कुछ, तो यह इंटरनेट से सूचना लेने के लिए डिज़ाइन किया गया एक इंजन है, जैसे कि गूगल हो गया, ओपेरा हो गया।
फायरफॉक्स हो गया, यूसी ब्राउज़र हो गया, तो ये सब वेब इंजन है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थर्ड नंबर के प्रसिद्ध खिलाड़ी पेले कौन सा खेल खेलते थे? टेबल टेनिस, फुटबॉल, हॉकी या फिर वॉलीबॉल? तो सही आंसर इसका सेकंड ऑप्शन फुटबॉल। फुटबॉल के खिलाड़ी थे पेले, जो कि बिलोंग करते थे ब्राज़ील से और बहुत ही महान खिलाड़ी माने जाते हैं अपने समय के। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर्थ नंबर, एक मुगल महारानी जिसका नाम सभी मुगल फरमानों पर लिखा जाता था और सिक्कों पर उसका नाम खुदा था। ऑप्शन है महान सॉरी महम अन्ना, नूरजहाँ, मुमताज़ महल या फिर मरियम मकानी। तो सही आंसर है इसका नूरजहाँ या फिर मेहरुल निसा भी इनको बोलते हैं, जो कि शाहजहाँ की पत्नी थी। तो सेकंड ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आखिरी क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोगों को देना कमेंट सेक्शन में कि इन राज्यों को साक्षरता दर के घटते क्रम में लगाइए। त्रिपुरा, केरल, गोवा, हिमाचल प्रदेश को घटते क्रम में लगाइए। आप अपना ऑप्शन देख सकते हो, सही आंसर कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दीजिएगा जिस चीज़ को भी आता हुआ क्वेश्चन। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, हर वीडियो को फॉलो करिए। अगर आपको जीएस में अच्छा कमांड चाहिए, जैसे कि मैं डेली मतलब पूरे दिन डालता रहता हूँ वीडियो ज्योग्राफी के, पॉलिटी के, हिस्ट्री के, जितना मेरे से हो पाता है, तो मेक श्योर हर वीडियो को फॉलो कीजिए अगर आपको अच्छा कमांड चाहिए जीएस में तो। धन्यवाद।